नमो नारायण, नमो नारायण, जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, मोह सकल व्याधीन कर मूला, मोह सकल व्याधीन कर मूला। जब तक इस मोह से पर्दा नहीं हटाओगे ना, वो एक सत्य, वो एक तथ्य, वो ईश्वर तत्व समग्र रूप से आपके ध्यान केंद्रित नहीं हो पाएगा। मोह का पर्दा हटाओ, अहंकार का पर्दा हटाओ, ईश्वर तत्व पर समग्र ध्यान केंद्रित करो, आत्म साक्षात्कार हो जाएगा। आपको आपके घट के भीतर में प्रभु प्रकट हो जाएंगे। प्रभु तो है, आप उसका अनुभव कर लेंगे। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। बात करते हैं 31 january 2024 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। माघ मास कृष्ण पक्ष की पंचमी, विक्रम संवत 2080, माघ मास की 18 प्रविष्टि, सक्षम 1945 माघ 11, तद अनुसार बुधवार 31 january 2024। सूर्यकालीन तिथि पंचमी, तिथि का जो समाप्ति काल है वो सुबह ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट, अगली तिथि षष्ठी होगी। सूर्यकालीन योग सुकर्मा योग है, योग का जो समाप्ति काल है सुबह ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट, अगला योग धृति होगा। सूर्यकालीन करण तैतिल करण है, करण का समाप्ति काल सुबह ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट, अगला करण गर होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र हस्त नक्षत्र है, नक्षत्र स्वामी चंद्रदेव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो 1 फरवरी सुबह एक बजकर आठ मिनट, यानी आज शम चंद्रदेव अपने नक्षत्र में संचरण करे। चंद्रदेव कन्या राशि में कैसा रहेगा आपके राशि के बारे में, क्या रहेगा हाल आपका, क्या करे और क्या नहीं करे, क्या है शुभ रंग, क्या है शुभ अंक, क्या करें उपाय, कितना प्रतिशत आज आपको लाभ मिलेगा, ये सारी जानकारी दूंगा आपके राशि के बारे में। लेकिन उससे पहले आज के ग्रह योग आयोग। प्रातःकालीन लगन मकर लगन है, मकर राशि में सूर्यदेव है, कन्या राशि में चंद्रदेव और केतुदेव, धनु राशि में मंगलदेव, बुधदेव और शुक्रदेव, मेष राशि में बृहस्पति देव, कुंभ राशि में शनिदेव, मीन राशि में राहुदेव। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर मैंने 31 january 2024 का राशिफल लिखा है। 31 january दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर छप्पन मिनट तक, अवधि 43 मिनट है। इस 43 मिनट में अभिजीत मुहूर्त नहीं है, दो मुहूर्त है और शुभ कार्य संपन्न नहीं करना चाहिए। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज का अमृत का चौगड़िया सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर बावन मिनट, शुभ का चौगड़िया सुबह ग्यारह बजकर चौदह मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट, लाभ का चौगड़िया शाम चार बजकर अड़तीस मिनट से लेकर शाम पांच बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो दोपहर बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ऐसी सलाह मेरी और मर्जी आपकी। मैंने कभी दबाव नहीं दिया कि मेरी बात को मानिएगा। हाँ, यात्रा पूर्व दिशा की ठीक रहेगी। और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत धनिया चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा, न मना है मित्रों। लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूँ। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूँ। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फ़ोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि 8 बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक की होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, 31 जनवरी आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 31 जनवरी आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर आपका जन्मदिन है इस उपाय को आप खुद करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सर्वप्रथम भगवान गणपति का श्रद्धापूर्वक पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। ओम गंग विश्वकर्त्रे नमः इस मंत्र का जाप करते 21 गांठ वाली 21 हरी दुर्वा गणपति के श्री चरणों में अर्पित करें। तत्पश्चात शुद्ध आसन पर बैठी शुद्ध देसी घी का दीपक जलाई, सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्ते इस मंत्र की 3 माला जाप करें। एक पाठ सिद्ध कुंजी का स्त्रोत का करें, कष्ट परेशानियां दुखों से छुटकारा मिल जाएगा। पूजा के बाद श्रद्धानुसार हरा पालक गाय को अपने हाथ से खिलाना उत्तम रहेगा। ये किसी विधवा को दान में भी दे सकते हैं हरा पालक। ये उपाय हर बुधवार को करें और साल भर करें, कष्ट परेशानियां दुखों से छुटकारा मिलेगा और कार्यों में सफलता मिलेगी। नमन। अब बात करते हैं आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है वो आपके चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है।
राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए। सबसे पहले मेष राशि, छठे भाव में चंद्रदेव है और छठे भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने नक्षत्र हस्त नक्षत्र में संचरण करें, समय अति उत्तम है। स्वजनों का सहयोग होगा, मनोनुकूल कार्य संपन्न होंगे, कारोबार में लाभ कमाएंगे, कानूनी क्षेत्र में विजय होंगे, शत्रु अपने मंसूबे में नाकाम होगा और स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। विद्यार्थी और युवाओं के लिए कैरियर और एजुकेशन के हिसाब से उत्तम अवसर है। शुभ समाचारों का संकेत दे रही, अध्ययन में सफलता मिलेगी, मनोनुकूल रोजगार के साधन प्राप्त होंगे, कारोबार के क्षेत्र में उन्नति और धन लाभ और मनोनुकूल सहयोग भी प्राप्त होगा। क्या करें? महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करने का प्रयास करें। क्या ना करें? वाहन आदि तेज ना चलाएं। शुभ अंक सात, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मेष राशि वालों, आज श्रद्धा अनुसार जौ का दान देना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृषभ राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने नक्षत्र हस्त नक्षत्र में संचरण करें। गोचर इस बात का संकेत है कि नौकरी के क्षेत्र में संयम बनाकर रखा, व्यवसाय में सावधानी और सहजता से निर्णय लिए, धैर्य से काम किया तो बेहतर परिणामों का संकेत नजर आ रहा है। धन की प्राप्ति होगी, रुके हुए काम बनेंगे, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा और मार्केट में आपकी साख अच्छी रहेगी। दाम्पत्य जीवन सुखी होगा, पारिवारिक आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, मानसिक तनाव कम होगा। हाँ, संतान के लिए थोड़ा सा मेहनत और परिश्रम का संकेत नजर आ रहा है। युवा अपने लक्ष्य के प्रति सजग रहने से अनुकूल परिणाम प्राप्त करेंगे, शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ेंगे, माता पिता और परिजनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। सोच विचार कर कार्य किया तो सफलता ही सफलता है। क्या करें? कार्य क्षेत्र में अपनी जिम्मेदारी के प्रति सचेत रहे, सफलता आपके साथ है। क्या ना करें? भाई बंधुओं से मनमुटाव ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग आसमानी। भाग्य आपके प्रति साठ परसेंट लाभ का संकेत है। वृषभ राशि वालों, आज चींटियों को शक्कर डालना बड़ा शुभ रहेगा। नमन है। और बात करते हैं मिथुन राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने नक्षत्र हस्त नक्षत्र में संचर करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत, वाहन और संपत्ति के क्रय विक्रय में हानि का संकेत है। माता के स्वास्थ्य की चिंता है, बनते हुए कार्य में व्यवधान है, सहकर्मियों के साथ तनाव की वजह से, तर्क वितर्क की वजह से, वाद विवाद की वजह से परेशानी है और खर्चा बढ़ेगा। अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। व्यर्थ में रात्रि भ्रमण नुकसान देगा। अनैतिक कार्य से अपने आप को दूर नहीं बचाया तो मोटा नुकसान और चिकित्सा में भी धन का व्यय नजर आ रहा है। स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। क्या करें? स्वजनों से उत्तम व्यवहार करें, अपनों की सुने, अपनों की आवश्यकता पर ध्यान दें, अपनों की सलाह से काम करें। क्या ना करें? लंबी यात्रा स्वयं वाहन चलाकर ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग क्रीम। भाग्य केवल आपके पक्ष में तीस परसेंट लाभ का संकेत है। मिथुन राशि वालों, आज श्रद्धानुसार साबुत मूंग किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को दान में देना अति उत्तम रहेगा। नमन। तो बात करते हैं कर्क राशि के लिए, उससे पहले एक सुंदर सा उपाय बता रहा हूं। ये उपाय बड़ा अद्भुत है और परखा हुआ उपाय भाई, इसको आप करके देखिएगा, खाली नहीं जाएगा। बहुत अद्भुत उपाय। कुछ लोगों ने कहा कि घर में हमेशा कलह, विवाद, तर्क, लड़ाई झगड़ा, उठापटक हमेशा घर में बने रहे और घर में कलेश छूटता ही नहीं है।
क्या करें? तो घबराइए नहीं, ये उपाय आपकी जीवन की दशा और दृष्टि बदल दे। थोड़े थोड़े पांच तरह के बीज लेना है, अलसी का बीज, धनिया का बीज, धतूरे का बीज, भांग का बीज और शिवलिंग का बीज। ये सब पंसारी के आप मिल जाएंगे। ज्यादा नहीं, सात सात बीज ले लीजिए। ये सारे बीज ले लीजिए और मृत्युंजय मंत्र का जाप करते हुए, भगवान शिव के मृत्युंजय मंत्र का जाप करते हुए प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में नहा धोकर के चार बजे के आसपास घर परिवार के सभी लोगों के ऊपर से इस बीज को उसार दीजिए। और सूर्योदय के समय घर का जो सारा कचरा होता ना, वो कचरा जब बाहर निकाल तो एक जगह लाइए, कचरे को जलाइए और उस उस कूड़े में जो जल रहा है उसमें ये बीज डाल दीजिए। लेकिन ध्यान रखिएगा, ये लगातार 21 दिन करना है और प्रारंभ शुक्रवार के दिन करना है। घर में सुख शांति आएगी, वात्सल्य रहेगा, प्रेम का वातावरण रहेगा और घर में जो नेगेटिविटी है वो भी ठीक होगी। एक बात मैंने देखी है कि यदि हमारा बच्चा राह ठीक नहीं चल रहा है या नशा आदि से लिप्त हो गया तो उसमें भी मैंने कमी आते इस उपाय से देखा है। ओम नमो नारायण। अब बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए चंद्रदेव तीसरे भाव में और तीसरे देव तीसरे भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने नक्षत्र में है, हस्त नक्षत्र। समय अनुकूल होगा। नौकरी के क्षेत्र में अधिकारी वर्ग का पूर्ण सहयोग मिलेगा। रुके हुए कार्य बनेंगे। साहसिक कार्यों में विशेष सफलता हासिल होगी। लेखन के कार्य में प्रोत्साहन मिलेगा। अतिथि सत्कार का अवसर मिलेगा। शिक्षा के में किए गए पूर्ण प्रयास सफल होंगे। यदि आप नौकरी में तो कार्यस्थल पर आपका मान सम्मान बढ़ेगा। किए गए परिणाम, परिश्रम का परिणाम बहुत अच्छा रहेगा और पूर्ण फल प्राप्त होगा। आर्थिक तौर पर यह समय आपके लिए ठीक है। क्या करें? यदि आप चाहते हैं कि कामकाज में, कारोबार में, समाज में, परिवार में सफलता मिले तो समझौता आज करें। क्या ना करें, कटु वचन ना बोले। शुभ अंक दो, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, श्रद्धा अनुसार, श्रद्धा अनुसार दूध और काले तिल, या थोड़ा सा दूध ले लीजिए, उसमें सात दाने के काले तिल डाल दीजिए, भगवान शिव का अभिषेक कर दीजिए, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं सिंह राशि, दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने यानी हस्त नक्षत्र में संचरण करें। गोचर इस बात का संकेत देगा कि आज अतिथि सत्कार का मौका मिले और अतिथि देवो भव, इसी भाव से अतिथि सत्कार करना। प्रशासनिक क्षमता बढ़ेगी, राजनीतिक वर्चस्व के साथ साथ आर्थिक पक्ष की सुदृढ़ता, बरकत और बचत भी होगी और बैंक बैलेंस बढ़ेगा। आज सामाजिक कार्यक्रमों में जाने का अवसर भी मिलेगा। कर्मचारी आपके साथ रहेंगे, परिवार का पूर्ण सहयोग मिलेगा। हाँ, थोड़ा सा वाणी में मिठास जरूर चाहिए। आप युवा है, विद्यार्थी, थोड़ा मीठा बोले, वैसे आत्मविश्वास बढ़ेगा। शिक्षा के क्षेत्र में मनचाहे परिणाम प्राप्त होंगे। कैरियर और कारोबार के दृष्टिकोण से कार्य क्षेत्र में कुछ अच्छा करने का सुअवसर भी मिलेगा और आपके प्रयासों की सराहना होगी। आर्थिक पक्ष सुदृढ़, पारिवारिक जिम्मेदारी के प्रति थोड़ा सा सचेत रहे तो हर जगह ठीक रहेगा। क्या करें? सचेत रहे रिश्तों को लेकर, रिश्तों की पवित्रता बना के रखें। क्या ना करें, पारिवारिक जिम्मेदारियों के प्रति लापरवाह नहीं। शुभ अंक तीन, शुभ रंग ऑरेंज। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, थोड़ा सा उगते हुए सूर्य का जल अर्पित कर दीजिए आज के दिन, दिन बड़ा अच्छा बीतेगा। नमनन बात करते हैं कन्या राशि, लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने नक्षत्र में संचरण करें, हस्त नक्षत्र में समय अनुकूल होगा, सुख संतुष्टि बढ़ेगी, समस्याओं का समाधान होगा, चल अचल संपत्ति की प्राप्ति होगी, स्वजनों का सहयोग मिलेगा, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। और नक्षत्र ग्रहण इस बात का संकेत है कि आज धर्म कर्म की यात्राओं का योग है, धार्मिक यात्राएं हो सकती। समय आपके लिए बड़ा अच्छा है, चाहे वो एजुकेशन हो चाहे शिक्षा। क्या करें, सामाजिक व्यवस्था में मदद करें, क्या ना करें, मेहनत और भागदौड़ से न घबराए। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में 80% लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। आज हो सके जितना जो भी मिले उसे हरी इलायची का दान दीजिए, श्रद्धा अनुसार एक इलायची सबको बांटे, दो, दो आदमी, चार आदमी, पांच आदमी। आज मैं जानता हूं थोड़ी सी महंगी है, तब भी आज हरी इलायची बांटना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते तुला राशि, बारहवें भाव में चंद्रदेव, बारहवें भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने यानी हस्त नक्षत्र में संचरण, सितारों की चाल प्रतिकूल है। आज पूंजी निवेश के लिए समय उचित नहीं है। अधिकारी वर्ग से तालमेल बिगाड़ना नुकसान देगा। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही चिकित्सा में खर्च का संकेत दे रही है और साझेदारी कार्य में विशेष हानि का योग है। अधिकारी वर्ग से तालमेल नहीं बिगाड़े और जीवन साथी से टकराव नहीं करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि नक्षत्र गणना परेशानी, कष्ट और उठापट का संकेत। खुद पर नियंत्रण रखना बहुत जरूरी। महत्वपूर्ण कार्य और व्यवसायिक वार्ता को स्थगित रखें। आज भागदौड़, परिश्रम व्यर्थ साबित होंगे। धन की कमी से परिवार में विवाद और कलह की संभावना भी है। लापरवाही नहीं करें। क्या करें, समझौतावादी नीति से परिवार के साथ रहने का प्रयास करें। क्या ना करें, आलस्य से अपना काम ना बिगाड़ें। शुभ अंक सात, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य केवल आपके पक्ष में 40% लाभ का संकेत है। तुला राशि वालों, आज शिव मंदिर में देसी कपूर यानी ब्रास कपूर या भीमसेनी कपूर का दान देना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने यानी हस्त नक्षत्र में संचरण समय अनुकूल है, लाभदायक है, सुखद भविष्य के सपने साकार होंगे, धन वृद्धि का योग है, उचित अवसर है। कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार में थोड़ा सा विनम्र विनम्र भाव से सबके सब जगह पर लगे रहेगा, सफलता मिली। विनम्र भाव बहुत जरूरी, नम्रता चाहिए, प्रेम चाहिए। आजीविका के क्षेत्र में भी स्थान परिवर्तन शुभ रहेगा और मान सम्मान बढ़ेगा, क्यों ग्रह गोचर उत्तम फलों का संकेत है। विद्यार्थी है तो इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में अच्छा लाभ मिलेगा। कारोबारी यात्रा युवाओं के लिए अच्छी रहेगी। क्या करें, कानून के दायरे में रह के कार्य करें। क्या ना करें, अनावश्यक लोगों से कारोबारी संबंध ना बनाए। शुभ अंक एक, शुभ रंग लाल, भाग्य आपकी पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत वृश्चिक राशि वालों। ओम हम पवन नंदनाय स्वाहा, आज इस मंत्र का ज्यादा से ज्यादा जाप करना नमन। और बात करते हैं धनुराशि, दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्र अपने नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं, हस्त नक्षत्र में समय अनुकूल है। कार्यस्थल पर वर्चस्व बढ़ेगा, कार्य क्षमता के साथ साथ कार्यस्थल पर अधिकारियों और बॉस का पूर्ण साथ मिलेगा। नवीन कार्य में रुचि बढ़ेगी, इच्छित कार्य सिद्ध होंगे, नए ऑर्डर और टेंडर की प्राप्ति होगी, धन लाभ होगा, घर परिवार में प्रसन्नता युक्त वातावरण होगा और सामाजिक मान सम्मान भी बढ़ेगा। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के दृष्टिकोण से उत्तम संकेत मिल रहे हैं आज। यदि आप नौकरी में हैं तो मनोनुकूल प्रमोशन, परिवर्तन की संभावना, नवीन कार्य में पूंजी निवेश लगाना लाभप्रद रहेगा। क्या करें, व्यवसायिक वस्तु की खरीदारी पारिवारिक रजामंदी से करें। क्या ना करें, किसी को धन आदि उधार ना दे। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपकी सत्तर परसेंट लाभ का संकेत धनुराशि वालों।
पका हुआ पपीता किसी गरीब जरूरतमंद निर्धन महिला को दान में देना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, लेकिन उससे पहले सुंदर उपाय। कर्जा उतरने का नाम नहीं ले रहा है, क्या करें? तो प्रातःकाल नित्य कर्म जो स्नान उपरांत ब्रह्म मुहूर्त में श्रद्धापूर्वक गणपति का पूजन करिएगा। ओम गंग गणपतये नमः, इस मंत्र का जाप करते सवा पाव छिलके वाली मूंग दाल को उबाले, उसमें थोड़ा सा देसी घी और शक्कर जरूर डाले, ठंडा करें करके सूर्योदय से ठीक 12 मिनट पहले भारतीय नस्ल की देसी गाय को अपने हाथ से खिला। 40 बुधवार कर देना साथी। और इस मूंग दाल में 7 हरी इलायची डालेंगे तो सोने में शुभ उम्दा उपाय रहेगा। न मना रहे, कर्जे से मुक्ति मिल जाएगी। बात करते हैं मकर राशि, नवम भाव में चंद्रदेव। नवम भाव में चंद्रदेव श्रम अपने नक्षत्र हस्त नक्षत्र में संचय करें। कार्य सफलता, मेहनत, परिश्रम आपके भावों पर निर्भर करे। यदि आप संयम धैर्य का परिचय देते हैं तो सफलता दामन चूमेगी। आप में अग्रेशन है, क्रोध है तो बने बनाए काम भी बिगड़ जाए। इसलिए सफलता का मूल सूत्र है धैर्य और संयम। काम करें, सफलता मिले। और इस मूल मंत्र को अपना दे तो आर्थिक लाभ की स्थिति अच्छी रहेगी, पारिवारिक सामंजस्य अच्छा रहेगा, व्यवहार सदस्यों का साथ मिलेगा, अध्यात्म रुझान अच्छा रहेगा, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी और सामाजिक सेवाओं का अवसर भी मिलेगा। धैर्य और संयम के परिचय से उत्तम फलों की प्राप्ति होगी। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में उत्तम अवसर है। क्या करें? पारिवारिक प्रसन्नता के लिए कभी कभी कार्य करना चाहिए। क्या ना करें? वाणी और व्यवहार से किसी को कष्ट ना पहुंचाए। शुभ अंक चार, शुभ रंग ग्रे। भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत। मकर राशि वालों, चींटियों को भोजन देना आज उत्तम रहेगा, न मना रहे। और बात करते हैं कुंभ राशि, अष्टम भाव में चंद्रदेव और अष्टम भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने यानी हस्त नक्ष में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संग लाभ मार्ग में रुकावट उत्पन्न होगी। कार्य सिद्धि की चिंता है, कर्मचारी वर्ग से वाद विवाद है और आत्मविश्वास से कमी और यात्रा में कष्ट है। सरकार से हानि और जीवन साथी से टकराव की प्रबल संभावना है। लापरवाही नहीं करें। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। युवाओं को कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में लापरवाही और अनैतिक कार्य, अनैतिक संबंध नुकसान देंगे। ध्यान से काम करें। क्या करें? सूझबूझ से निर्णय ले, परिवार की सलाह ले। क्या ना करें? सरकारी तंत्र को उपेक्षित नहीं करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग स्लेटी। भाग्य आपके पक्ष में केवल 40% लाभ का संकेत है। कुंभ राशि वालों, शनिवार के दिन श्रद्धानुसार तिल और शक्कर बुरा चींटियों को डालने से कष्ट कम आएंगे। नमन बात करते हैं मीन राशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव और सप्तम भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने यानी हस्त नक्षत्र में संचरण समय उत्तम होगा। आर्थिक समय का समाधान मिलेगा, कार्य सफलता से धन लाभ होगा, बेरोजगार को रोजगार मिलेगा, नौकरी में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा, दाम्पत्य संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, कोई शुभ और मांगलिक कार्य घर में संपन्न हो, पारिवारिक अनुकूलता और एकता बढ़ेगी, व्यवसाय में लाभ होगा, नौकरी में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, मनोरंजन के साधन उपलब्ध होंगे, सफलता मिलेगी, मनोकामना पूरी होगी। तो युवाओं के लिए भी अच्छा दिन है शिक्षा और कैरियर के साथ। क्या करें? परिवार के साथ दे, परिवार की सुने। क्या ना करें? परिवार के साथ किसी तरह का दगा ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत मीन राशि वालों। श्रद्धानुसार बेसन के लड्डू गाय को अपने हाथ से खिलाना शुभ रहेगा। न मना।
प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आंकलन। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शकन उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही करेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आंकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल होगी दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।